नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel physical education with Anil में। मैं आपका अपना अनिल चौधरी लेके आया हूँ नई वीडियो। दोस्तों, हमेशा के लिए आपके लिए एमसीक्यू वीडियो आ गई है आज और 20 क्वेश्चंस को एनालाइज करेंगे। पहले तीन क्वेश्चन लास्ट टाइम के होमवर्क रहेंगे और इस वीडियो के लास्ट तीन क्वेश्चन आज के आपके लिए होमवर्क रहेंगे। और काफ़ी अच्छा लग रहा है कि लोग होमवर्क को काफ़ी सीरियस लेके उसका कमेंट पे आंसर देते हैं, जिससे कि उनका भी रिवीजन हो जाता है और उनका एक कॉन्फिडेंट लेवल भी जनरेट होता है कि भाई आंसर सही है गलत है। क्योंकि जो सही होते हैं मैं उनको लाइक कर देता हूँ, जो नॉर्मल होते हैं मैं उनको डिसलाइक या नॉर्मल उसको बता देता हूँ कि क्या उसमें मिस्टेक है। ठीक है दोस्तों, और कल वीडियो डलनी थी ये तो पॉसिबली नहीं हो पाया वो, उसके लिए I am really sorry for it, but video आज डल जाएगी आपकी मंगलवार को, ट्यूसडे को, हनुमान जी के दिन। ठीक है जी, तो स्टार्ट करने से पहले कहना चाहूँगा, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो ऑटोमेटिकली आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। ठीक है जी, इसके अलावा अगर आप हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं, अगर आप haryanapti की स्पेशली तैयारी कर रहे हैं या DSSSB की, KVS NVS की करना चाहते हैं, तो दिए हुए नंबर पे, ये जो दिया हुआ नंबर है seven zero six five six two zero two eight five, इस पे आप हमें व्हाट्सएप कर दीजिए, आप कॉल करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। और haryanapti को अभी एक हफ्ता ही हुआ है स्टार्ट हुए, तो अभी भी जो न्यू स्टूडेंट्स हैं वो उसमें ऐड हो सकते हैं जो प्रिपेयर करना चाहते हैं। और आप हैरानी करेंगे कि 50 प्लस स्टूडेंट्स हरियाणा के ग्रुप में हो चुके हैं। अगर आप उनकी एज देखें तो एज उनकी अराउंड 50 ही हो रही है, लेकिन still they are so motivated, वो इतने ज़्यादा अभी भी उनमें वो जज्बा है पेपर क्लियर करने का कि वो किसी भी वे में पढ़ने के लिए रेडी हैं, बस पढ़ना चाहते हैं। ठीक है जी, तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। निम्नलिखित में से कौन सा केवल अंगूठे पर संभव है? Which of the following is only possible at the thumb. तो हमारा जो अंगूठा होता है तो वो और उंगलियों से थोड़ा अलग होता है। ठीक है दोस्तों, हालांकि एक आपको बात बताई जाए, जैसे कुछ जनरेशन से कुछ क्या अभी जो ये जनरेशन है इसमें हमारा फ़ोन यूसेज बहुत ज़्यादा हो चुका है, तो पहले अंगूठे का यूज़ कम रहता था तो अंगूठा छोटा रह गया। देखो ये चीज़ें मानी गई हैं और साइंटिस्ट मानते हैं कि आने वाले टाइम में बहुत इजी नहीं है कि 100 या 200 साल में, लेकिन काफ़ी सदियां लगेंगी थोड़ी बहुत, लेकिन उनके बाद अंगूठा हमारी और उंगलियों के बराबर हो जाएगा या उनको पीछे छोड़ देगा। ये एक नॉर्मली बात शेयर करिए, क्योंकि हम अंगूठे का आप देखोगे टाइपिंग में इतना यूज़ करते हैं कि पहले ये यूज़ ही नहीं होता था और आज के दिन इतना यूज़ होता है कि धीरे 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 इसमें वो चीज़ें संभव हो जाएंगी। तो अगर आप अपने हाथ को देखेंगे, जैसे कि आपको पिक्चर में दिख रहा होगा, तो अंगूठा ही एक ऐसी उंगली है आपकी जो मतलब कि विपक्ष का एक तरीके से एक्ट कर सकता है, वि-, वि-, विपक्ष की तरह बिहेव कर सकता है, जो और उंगलियों को मतलब कि उसको प्रेस कर सकता है। और उंगलियां भी कर सकती हैं, लेकिन और उंगलियां एक दूसरे को नहीं कर सकती हैं। अंगूठा क्या है, सबको प्रेस कर सकता है, सबको विपक्ष कर सकता है। ठीक है दोस्तों, तो आप समझ गए होंगे, सी ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे एकदम, विपक्ष मतलब कि अपोजिशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, यांत्रिक लाभ है, मैकेनिकल आउट एडवांटेज is. तो दोस्तों आपका मैकेनिकल एडवांटेज मैं बता देता हूँ होता क्या है। जैसे कि आपने लीवर अगर चैप्टर पढ़ा है तो लीवर में बेसिकली लीवर यूज़ किस लिए करते हैं, अगर आपसे कोई पूछे तो लीवर ऑब्वियसली हम यूज़ करते हैं कि हमें थोड़ा सा मतलब कि कम फोर्स लगानी पड़े, कम ताकत लगा के बड़ा काम हो जाए। ठीक है दोस्तों, जैसे हम पुली यूज़ करते हैं, कोई कुएं में से पानी निकालना है तो वहाँ पे हम लोग कितने ईजीली पानी निकाल लेते हैं। अगर आप उसको पुली को हटा के उस रस्सी को सीधा नॉर्मली उस जो कुआं है वहाँ छोड़ देंगे और खींचेंगे तो वो चीज़ इतनी संभव नहीं है, आप मतलब कि बहुत मुश्किल से आएगा। तो पुली से कितनी आसानी से चीज़ें आ जाती हैं। तो पुली भी एक तरीके का लीवर है। तो लीवर में बेसिकली आपका जो यूज़ है वो यही है कि आप कम फोर्स लगा के ज़्यादा फोर्स जनरेट कर सकते हैं। और सबसे ज़्यादा मैकेनिकल एडवांटेज का फॉर्मूला जो बता देता हूँ पहले, तो इसका करेक्ट आंसर है बी ऑप्शन। ठीक है दोस्तों, तो जितनी ज़्यादा मैकेनिकल एडवांटेज का जो आपका यूनिट है, क्योंकि इसका कोई इसका कोई पीछे की यूनिट नहीं है, ये ऐसे आता है एक दो तीन, ये इस फॉर्म में निकल के आएगा। तो जितनी ज़्यादा वैल्यू होगी इतना ज़्यादा मतलब कि आपको हेल्प मिल रही है उस लीवर से। जैसे कि अगर मैं बात करूं, जैसे कि यहाँ लिखा है आउटपुट बल डिवाइड बाय इनपुट बल। ठीक है दोस्तों, तो अगर मैं बात करूं, जैसे एक सोच लेते हैं कि ये एक लीवर है, जैसे कि मतलब सीसॉ देख लीजिए, जो सीसॉ होता है हमारा कुछ इस तरीके का होता है जो हम पार्क में देखते हैं भाई। तो उसमें होता क्या है, अगर मैं सीसॉ को थोड़ा सा छोटा कर दूं एक तरफ से यहाँ से, और इसको यहाँ से बड़ा रहने दूं, और यहाँ पे मैं थोड़ा भारी इंसान बैठा दूं, मैं कहूँ अगर मैं आपको समझाने के लिए कहूँ तो मैंने सोचा कि तीस किलो का कह दीजिए आप, चलो तीस किलो का आपने वो आदमी बैठा दिया, ठीक है जी। और लेकिन इसको क्या है, छोटा रखा है आपने, ये इसको याद रखिएगा, और इसको थोड़ा सा लंबा रखा है, ठीक है, ये लेंथ ज़्यादा है। और यहाँ पे आपने दस किलो का आदमी बैठाया, दस किलो का, लेकिन इस लेंथ की वजह से और इस ये जो लीवर यूज़ हुआ है इस कारण से आपने तीस किलो के आदमी को भी उठा दिया। ठीक है दोस्तों, क्योंकि ये जो लेंथ है ये भी काफ़ी आपको हेल्प करती है, जितनी ज़्यादा लेंथ हो जाएगी लीवर वन में उतना ज़्यादा फ़ायदा होता है। तो यहाँ पे इस केस में अगर मैं आपसे पूछूं कि मैकेनिकल एडवांटेज कितनी हुई, तो आप क्या बताएंगे कि देखो आउटपुट फोर्स क्या है, तो आउटपुट फोर्स है तीस के जी, मतलब कि तीस किलो आप कह सकते हैं, तीस किलो का आपने न्यू-, कुछ न्यूटन या के जी जो भी, और दस के जी की आपने वो चीज़ डाली, उसके लिए जितना आपने एफर्ट लगाया, तो इसको कैंसिल करा तो तीन रह गया सिर्फ। ठीक है, तो एक तो नॉर्मल होता है, अगर एक से ज़्यादा आता है तो मतलब कि बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा हो रहा है। और डिफरेंट लीवर्स के लिए डिफरेंट यांत्रिक लाभ है। थर्ड में जैसे जो थर्ड होता है हमारा वो कम होता है। जैसे कि अगर मैंने आपको पढ़ाया है थोड़ा बहुत पिछली वीडियोस में कि थर्ड होता कैसा है, ये जैसे ये लीवर है, ये लीवर क्या आप ये देखिए कि ये झाड़ू है एक, ठीक है, ये झाड़ू है और आपको कुछ गंदगी साफ़ करनी है, डॉट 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 ये आपका थोड़ा गंदगी रखी है, ठीक है दोस्तों। तो आप यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे आप ताकत लगाते हैं झाड़ू में, जो आपने देखा होगा जो मतलब कि एमसीडी वाले होते हैं वो कितने तरीके से ऊपर से पकड़ के रखते हैं, यहाँ पे हाथ लगा के रखेंगे और यहाँ से इसको मूव करेंगे, इस पोजीशन से मूव करेंगे आगे पीछे, ठीक है दोस्तों। और जो फोर्स लग रही है वो यहाँ पे लग रही है, मतलब कि लोड जो है, जो चीज़ साफ़ करनी है वो यहाँ पे है। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो आप खुद बोलेंगे देखो ये जो डर्ट है, जो मिट्टी है, ये इतनी भारी नहीं है, इतना कोई बहुत बड़ा काम नहीं था, लेकिन देखो हर लीवर का अपना फ़ायदा है। तो यहाँ पे मैकेनिकल एडवांटेज, यांत्रिक लाभ कभी-कभी शून्य से भी नीचे चले जाता है। पूछो कैसे, देखो आपने फोर्स लगाई मान लो यहाँ पे 30 न्यूटन और यहाँ पे डर्ट था बहुत कम, ठीक है दोस्तों। तो डर्ट आपका मान लेते हैं कि सॉरी उल्टा हो गया यहाँ पे कि डर्ट जो था वो आपका 10 था और आपने फोर्स लगाई है 30, तो देखो ये तो वन बाई थ्री हो गया, मतलब कि 1 से भी छोटा, एक तिहाई, ठीक है दोस्तों। तो मैकेनिकल एडवांटेज लीवर 3 में कम होती है और लीवर 1 में सबसे ज़्यादा होती है। इस चीज़ को याद कर लें, अच्छा पेपर बनेगा अगर हरियाणा जैसे एग्जाम्स में इनका बहुत ही रेयरली आ सकती हैं ऐसी चीज़ें, लेकिन D triple S B K V S N V S में आज के दिन ऐसी चीज़ें पूछी जाती हैं, तो इन चीज़ों को याद रखें, ठीक है दोस्तों। तो आप भी ऑप्शन करेक्ट हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। किस कशेरुकी में ओडोंटॉइड प्रक्रिया है? Which vertebra has odontoid process? तो दोस्तों जैसा कि हमने सर्विकल स्पाइन को पढ़ाया है पेड ग्रुप में, तो अच्छे से इन चीज़ों को एनालाइज कर रखा है, तो यहाँ पे भी आप पढ़ा देते हैं इसे आज फ्री में। तो मतलब कि जो C one, C two, C three, C four, ये सेवन तक रहती हैं आपकी सर्विकल स्पाइन वर्टिब्रे। तो इनमें जो सी वन होती है, सी वन को हम क्या कहते हैं दोस्तों, एटलस कहते हैं। आप अपने सामने देख सकते हैं, आपको पिक दिख जाएगी एटलस। और, और जो सी टू होती है ये क्या होता है दोस्तों, ये होती है आपकी एक्सिस, ठीक है। और इन्हीं के बीच में आपने पढ़ा होगा बहुत बार, ये थोड़ा सा प्रैक्टिकली पढ़ेंगे तो और अच्छा होगा। तो इन्हीं के बीच में जो अच्छे अच्छे टीचर बताते रहते होंगे आपको कि जो एटलांटो एक्सियल जॉइंट है, जो एटलांटो एक्सियल जॉइंट है, जो पिवट जॉइंट है एक, तो वो इन्हीं दोनों के बीच में है और यही हमारा वर्क करता है। जब हम गर्दन को रोटेट करते हैं दाएं या बाएं, लेफ्ट या राइट में, तो उस टाइम पे यही जॉइंट वर्क करता है, ठीक है दोस्तों। तो सी वन सी टू के बीच में जॉइंट है और उसको क्या कहते हैं, Atlanta axial, atlanto axial joint, ठीक है दोस्तों। आपके सामने फोटो दिख जाएगी। और अब अगर आप देखें तो जो सी टू है, तो सी टू के जो सी टू है मतलब कि एक्सिस, उसके अंदर से एक मतलब कि एक उभरी हुई चीज़ है, एक छोटा सा आप ये कह सकते हैं कि उंगली है, जैसे हमारी उंगली होती है, इस टाइप की आधी उंगली निकल रखी है ऊपर की तरफ, जो फिट हो जाती है एटलस में, मतलब कि सी वन में। आप देख सकते हैं फोटो में, आपको दिखेगा थोड़ा सा, मैं कोशिश कर रहा हूँ समझाने की, थोड़ा सा देखो टेक्निकल चीज़ें इतनी ईजिली समझ नहीं आएंगी, थोड़ा सा आपका वीडियो को चाहे दो बार देखिएगा आप समझ जाएंगे लेकिन अच्छे से। तो यही जॉइंट है जो हमारी गर्दन को रोटेट करने में मूव करवाता है, ठीक है दोस्तों। तो बहुत अच्छे से समझा दिया ये भी। तो, तो ओडोंटॉइड प्रोसेस किसकी वजह से होता है दोस्तों? तो सही बताया, एक्सिस की वजह से होता है, अक्ष की वजह से, क्योंकि मैंने आपकी बताया अभी जैसे कि ये है, आप ये थोड़ा मैं क्लियर तो नहीं बना पाऊंगा, ये मान लीजिए ये, ये, ये ऐसे रहता है, ठीक है दोस्तों, ये आपका एक्सिस है, मतलब कि अक्ष है, और इसके ऊपर से कुछ इस प्रकार से दूसरा एटलस रखा है ये, तो उसके अंदर ये फिट हो गया एक तरीके से, और फिर यहाँ पे क्या है कि रोटेशन चल रही है, जैसा कि मैंने आपको फोटो में दिखा दिया था, ठीक है दोस्तों। तो नीचे चलते हैं आप चौथे क्वेश्चन पे। बुलेट प्रारंभ में ब्लॉकों के बीच का अंतर डैश इंच होना चाहिए। ऐसे क्वेश्चन haryanapti में आने के पूरे चांस हैं। In bullet start the difference between the blocks should be dash inches. तो दोस्तों कितना डिफरेंस होना चाहिए दोनों के बीच में, क्योंकि ब्लॉक्स होते हैं आपने देखे होंगे, जब हम रेस स्टार्ट करते हैं तो वहाँ पे पैर रखने के लिए स्पेशली पिकअप बनाने के लिए ब्लॉक्स यूज़ करे जाते हैं। तो बुलेट स्टार्ट को एक तो हम छः से ग्यारह का जो डिफरेंस है इंचेस में होगा ये इतना रखते हैं। और बुलेट स्टार्ट को हम और क्या कहते हैं दोस्तों, तो सही बताया आपने एकदम बंच स्टार्ट, ठीक है, या इसको हिंदी में हम गुच्छा शुरुआत कह सकते हैं आप लोग, क्योंकि गुच्छे की तरह एक आदमी जो होता है उसके जो मतलब कि पैर हैं वो इतने पास आ जाते हैं, क्योंकि सबसे कम डिफरेंस इसी में होता है, ठीक है दोस्तों, इतने पास आ जाते हैं कि वो एक तरीके से बहुत ऐसा बंधा सा दिखता है, तो उसको बंच स्टार्ट कह देते हैं, या हम कह देते हैं गुच्छा शुरुआत, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा स्टार्ट रेस को स्टार्ट करने के लिए दो तरीके और हैं नॉर्मली, तो आपका क्या है, एक है मीडियम स्टार्ट और एक होता है एलोंगेटेड स्टार्ट। तो मीडियम स्टार्ट की बात करें तो सोलह से इक्कीस इंचेज होनी चाहिए, और एलोंगेटेड स्टार्ट की बात करें तो बाईस से छब्बीस इंच का डिफरेंस होना ही होना चाहिए। तो ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। और आगे आज बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है और मैंने कोशिश करी है कि मैं अच्छे से समझाऊं भी इनको। फिफ्थ क्वेश्चन क्या है दोस्तों, I H F का गठन कब हुआ? When did the I H F formed? तो दोस्तों I H F यहाँ पे स्पेशली मैंने इसकी फुल फॉर्म इसलिए मेंशन नहीं करी है ताकि इसको थोड़ी सी डिफिकल्टी आए, क्योंकि आई को देखते ही आदमी क्या सोचता है, इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन, यही दिमाग में आता है, लेकिन ये गलत है। इसका मतलब क्या है, इंडियन हॉकी फेडरेशन। और इसकी जो फॉर्मेशन है वो कब हुई थी दोस्तों, तो सात नवंबर nineteen twenty five. D option एकदम करेक्ट है।
ठीक है, 1925 से चलती आ रही थी, मेडल आए 1928 से स्टार्ट हुआ, पहला ओलंपिक गोल्ड मेडल आया, 1980 में लास्ट आया। और आपका ये मान लीजिए 2000 की शुरुआत में करप्शन इतना ज़्यादा हो चुका था फेडरेशन में कि मतलब कि बड़ा दिक्कत हो गई थी, जैसा कि आज के दिन और फेडरेशंस में चल रहा है। तो 2009 में याद रखिएगा, 2009 में hockey India federation, hockey India का निर्माण हुआ, फॉर्मेशन हुई। मतलब कि ये तो डिसमिस कर दी गई आईओए के द्वारा, मतलब कि इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के द्वारा जो आईएचएफ थी, इंडियन हॉकी फेडरेशन, इसको निष्कासित कर दिया गया, इसको डिसमिस कर दिया गया। और इसकी जगह पे मतलब कि दोनों ही, हालांकि मेंबर्स तो उसी के ही थे, लेकिन एक फॉर्मेशन नई रचाई गई और 2009 में आपका हॉकी इंडिया की फॉर्मेशन होती है। और हॉकी इंडिया आपकी 2009 से अभी तक और फ्यूचर में अब वही गवर्निंग बॉडी है आपकी इंडियन हॉकी टीम की। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि कौन सी फेडरेशन कब तक की थी। और इम्पोर्टेंट इसलिए देखिए, हॉकी इंडिया अभी बनी है, लेकिन हॉकी इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन बहुत पहले की है। और हमारा हॉकी एक तरीके से नेशनल गेम तो नहीं है, लोगों को गलतफहमी है नेशनल गेम की, तो नेशनल गेम नहीं है, आप ये चीज़ याद रखें। पेपर में क्वेश्चन आ सकता है हरियाणा जैसों में, तो नेशनल गेम नहीं है, हमारे देश का कोई भी नेशनल गेम नहीं है। ठीक है दोस्तों, याद रखें इस चीज़ को। आरटीआई के द्वारा ये पूछा जा चुका है और इसका कोई भी पक्का आंसर नहीं मिला है। तो सिक्स्थ क्वेश्चन क्या है दोस्तों, किसी रोगी की स्थिति की जांच करते समय आपकी पहली कार्रवाई क्या है? What is your first action when examining the condition of a patient? तो दोस्तों सही बताया आपने, एकदम सी ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे। पीड़ित से बात करें और उसके कंधों को हिलाएं। देखिए आप फर्स्ट एड की कार्रवाई को समझे पहले तो। आप जैसे कि फोटो में देख सकते हैं, ये आदमी जो विक्टिम है, मतलब कि पेशेंट है आप कह सकते हैं, उससे बात कर रहा है। उससे भाई आपने अगर किसी का एक्सीडेंट हुआ तो उसको जाके सीधा ये थोड़ी उसको सीपीआर देने लग जाओगे या उसको मतलब कि उसको आइस पैक लगा दोगे। ऑब्वियसली आप पहले जाके देखोगे कि वो फाइन है, उसको ज़रूरत है, उसको किस चीज़ की नीड है, तो उससे पहले आप बात करेंगे कि वो कॉन्शियस है, अनकॉन्शियस है, वो होश में है, बेहोश है, क्या चीज़ है। फिर उसको थोड़ा सा, क्योंकि उस टाइम पे वो एक तरीके से मतलब कि पूरे फॉर्म में नहीं है कि वो ऑब्वियसली आपकी हर बात का रिप्लाई दे, तो आप उसके श-, मतलब उसको शेक करेंगे थोड़ा सा, उसको श-, मतलब कि कंधों के जरिए उसको हिलाएंगे ताकि वो मतलब कि रिप्लाई करे आपकी बात का। ठीक है दोस्तों, और भी चीज़ें इसके बाद आती हैं। तो पहला एक्शन आपका यही रहता है normally, speak to the victim and shake his shoulders. तो सेवन्थ क्वेश्चन क्या है दोस्तों, बोतल खोलने वाला यंत्र किस वर्ग लीवर से संबंधित है? अच्छा क्वेश्चन है काफ़ी। अब बॉटल ओपनर Opener belongs to which class of the lever. तो इसको समझा देते हैं पहले, आंसर बाद में बताएंगे। तो जैसा कि आप फोटो में देख सकते हैं, ये एक ओपनर है जो नॉर्मली बियर या कोक वोक आप देखते होंगे, नॉर्मली शॉप्स पे आपको दिख जाएगा खोलने के लिए, और बहुतों ने, आपने खुद ने भी खोला होगा, ठीक है। haryanapti वालों ने तो बहुत बोतलें खोली होंगी, ठीक है। तो मतलब कि जब आप देख सकते हैं इसमें सबसे पीछे से स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पीछे हमारा क्या है दोस्तों, एफर्ट है। तो यहीं से हमें पता चल जाता है एफर्ट मतलब कि जो आपने जोर लगाया है, ठीक है। तो आपने जो जोर लगाया है वो अगर सबसे पीछे हो तो लीवर टू है, ठीक है, लीवर टू की बात हो रही है। और सबसे आगे की देख लेते हैं, सबसे आगे क्या है, फलक्रम है। फलक्रम मतलब कि आप कह सकते हैं एक्सिस है, या आप कह सकते हैं यक्ष है, ठीक है दोस्तों, अक्ष है या यक्ष ऐसे कुछ कहते हैं एक्सिस को। मैं थोड़ा सा हिंदी में इतना वीक हूँ थोड़ा सा, तो आप थोड़ा सा एडजस्ट करिएगा। स्टिल मैं पूरा ट्राई कर रहा हूँ हिंदी में भी समझाने का। और बीच में अगर आप देखें, जब आप इस ओपनर को ऊपर उठाएंगे तो देखिए, माना कि वहाँ कोई दम नहीं लगा रहा है नीचे की तरफ बीच में, लेकिन वो जो पकड़ बनी हुई है उस ढक्कन की, वो भी एक वजन ही है, उसी के लिए तो आपने ताकत लगाई है। तो वो ढक्कन तो नीचे की तरफ जोर लगा रहा है और आप ऊपर की तरफ लगा रहे हैं, ठीक है दोस्तों। तो तीनों चीज़ें समझा दी हैं। अगर आपसे कोई पूछे कि लोड कहाँ लगता है, मतलब कि लोड कह दीजिए या रेजिस्टेंस कह दीजिए या भार कह दीजिए, तो वो लीवर टू में, मतलब कि वर्ग टू जो लीवर है आपका, उसमें सेंटर में होता है, बीच में होता है, ठीक है दोस्तों। थोड़ी सी देखो कंसेप्चुअल चीज़ रहती है हमारी वीडियोस में, तो अगर आपको कम समझ आता है तो आप दिक्कत ना लीजिए, वीडियो को दोबारा देखिए, और कोई डाउट रहता है पर्सनली मैसेज कर लीजिए, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो क्या आंसर रहेगा दोस्तों, सही बताया आपने एकदम कि रेजिस्टेंस इन द मिडल, मतलब कि यहाँ पे थोड़ा सा घुमा के पूछा हुआ है, यहाँ पे लीवर टू आंसर में नहीं दिया, यहाँ पे पूछा है कि लीवर टू खुद पहचानो भाई कि लीवर टू में होता क्या है। तो लीवर टू में आपने देखा होगा, जैसे एक एग्जांपल और दे देता हूँ मैं यहाँ पे, आप जैसे कहीं हम जाते हैं घूमने के लिए, तो ये जो हमारा कुछ इस तरीके का हम बैग लेके जाते हैं, यहाँ पे आपका ये हुक हो गया, तो हम इसे पकड़ लेते हैं हाथ से और रोड के ऊपर इसको चलाए जाते हैं, ठीक है। ये चलता रहता है, पहले नहीं आते थे ऐसे बैग, अब तो ईजिली मिल जाते हैं। तो यहाँ पे भी अगर आप देखें कितनी ईजिली उस बैग को हम लोग मतलब कि रास्ते में चलाते हैं। तो गांव वाले तो बड़ी इसको फ़ायदेदार चीज़ समझते हैं, शहर में इतना यूज़ नहीं है इस चीज़ का, लेकिन गांव में बहुत अच्छा यूज़ है इन चीज़ों का, क्योंकि लंबे लंबे डिस्टेंस कवर करने पड़ते हैं तो ज़्यादा जोर ना लगे। तो अगर हम यहाँ पे देखें, ये जो है ये क्या है, ये भार है यहाँ पे, ठीक है, ये भार हो गया। ये क्या हो गया दोस्तों यहाँ पे, ये हो गया आपका फलक्रम, या मतलब कि अक्ष कह सकते हैं आप, यहाँ पे एक्सिस कह सकते हैं या फलक्रम कह सकते हैं, जो चीज़ मूव नहीं करती है, ठीक है। कि और ये जो है यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आप अपनी ताकत लगा रहे हैं, मतलब कि एफर्ट लगा रहे हैं यहाँ पे। तो ये है तो है क्या, ये एग्जाम्पल भी आपका लीवर टू का है, वर्ग टू लीवर का है। तो एक एग्जाम्पल और दे दिया है। एट्थ क्वेश्चन देख लेते हैं आप दोस्तों, अच्छा क्वेश्चन है। राजकुमारी अमृत कौर थी, राजकुमारी अमृत कौर वॉज अ, तो दोस्तों राजकुमारी अमृत कौर जी के बारे में थोड़ा सा पहले से देख लेते हैं। तो राजकुमारी अमृत कौर जी बहुत ही फेमस पर्सनैलिटी, पास्ट की भी और आज की भी, तो काफ़ी अवार्ड मिल रखे हैं। ठीक है दोस्तों, ये गांधी की आइडियोलॉजी से काफ़ी इफ़ेक्ट हुई थी, मतलब कि अफेक्टेड थी उनसे, पॉजिटिवली अफेक्टेड थी, नेगेटिवली नहीं थी, मतलब कि पॉजिटिव सकारात्मक एक प्रभाव था इनके ऊपर उनका। तो उनकी सेक्रेटरी भी थी ये उस टाइम पे, और नेहरू और गांधी जी से इनके काफ़ी अच्छे रिलेशन थे, और Physical Education की फील्ड में भी इनका अच्छा योगदान रहा है। और तो और जनरल नॉलेज में भी एक क्वेश्चन आ सकता है कि पहली इंडिपेंडेंट इंडिया, मतलब कि स्वतंत्रता, स्वतंत्र भारत की पहली कैबिनेट मिनिस्टर अगर पूछा जाए, कैबिनेट मंत्री वुमेन, मतलब कि महिला कैबिनेट मंत्री, तो आप किसका नाम लेंगे? राजकुमारी अमृत कौर। और इनका डिपार्टमेंट क्या था दोस्तों? तो स्वास्थ्य है इनका डिपार्टमेंट था, हेल्थ, हेल्थ एंड मिनिस्ट्री इनके हाथ में थी। और तो और इन्होंने 10 साल उस डिपार्टमेंट को संभाल के रखा। और अगर आप दिल्ली में रहते हैं या कभी आप एम्स सेंटर, मतलब कि एम्स हॉस्पिटल जो कि इंडिया का सबसे ही सबसे बड़ा हॉस्पिटल है, तो एम्स की जो ओपीडी है वो भी इन्हीं के नाम पे है, राजकुमारी अमृत कौर। ठीक है दोस्तों, और अगर और बताया जाए इनके बारे में, आप फोटो में देख सकते हैं एकदम कैसे इनके रिलेशन थे उस टाइम पे गांधी जी के साथ, नेहरू जी के साथ। ठीक है दोस्तों, Physical Education की फील्ड में इन्होंने क्या करा है, ये क्वेश्चन थोड़ा बन सकता है। तो 1953, 1953 राजकुमारी अमृत कौर कोचिंग स्कीम आई थी, कोचिंग स्कीम आई थी स्पोर्ट्स पर्सन्स के लिए। ये क्योंकि थोड़ा सा स्पोर्ट्स में थी, इसी वजह से ये क्वेश्चन भी आया आज आपके सामने। तो दोस्तों मतलब कि इनकी स्कीम क्या थी? इनकी स्कीम थी कि स्पोर्ट्स की कोचिंग बढ़िया तरीके से दी जाए प्लेयरों को, ठीक है, उनको स्पेशल अटेंशन दिया जाए, उनके स्पेशल कैंप लगे नेशनल प्लेयर्स के, इंटरनेशनल प्लेयर्स के, ताकि वो अच्छी परफॉर्मेंस दें। ठीक है दोस्तों, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो मैंने अभी बताया 1953 वाला, हरियाणा वालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, इसको रट लें एकदम, क्योंकि स्टैटिक क्वेश्चन है, हरियाणा के पेपर में स्टैटिक क्वेश्चन आने के ज़्यादा चांसेस हैं। तो राजकुमारी अमृत कौर कौन थी दोस्तों? सही बताया, टेनिस एंथुसियास्ट। ठीक है दोस्तों, मतलब कि ऊपर भी दिखा देता हूं मैं थोड़ा सा, ये रहा आपका, टेनिस के प्रति उत्साही थी। ठीक है दोस्तों, टेनिस इनको पसंद था। नाइन्थ क्वेश्चन देख लेते हैं, हिमलिच प्रक्रिया का मुख्य उद्देश्य क्या है? What is the main purpose of the Heimlich procedure? तो जैसा कि आप देख सकते हैं आपके सामने फोटो होगी, ये आपका हिलमिच प्रक्रिया को दिखा रहा है। ठीक है दोस्तों, और ये यूज़ कब होती है? जब आपकी मतलब कि फूड पाइप जो है आपकी, मतलब कि हिंदी में इसको मतलब कि जिस पाइप से आपका खाना नीचे जाता है उस पाइप में अगर कुछ अटक जाए, आपका फील भी हो रहा है कि भाई कुछ अटक गया है और दिक्कत हो सकती है, ज़्यादा सीरियस हो सकती है, तो उस टाइम पे आप किसी की हेल्प से या खुद भी ज़्यादा अच्छा रहेगा किसी की हेल्प ले लें और उनको कहें कि आप जैसे कि फ़ोटो में देख सकते हैं अपनी मुट्ठी को भींचें, आपके आगे की तरफ लाएं, उसके ऊपर एक हाथ रखें और आपको एक तरीके से मतलब कि उसको दबाएं, प्रेस करें, ठीक है, ताकि जो भी आपके फूड पाइप में अटका है वो निकल जाए। ठीक है दोस्तों, इस प्रोसेस को आप खुद भी कर सकते हैं, किसी चेयर के आसपास अपने हाथ को बांध के आगे की तरफ और उस पर प्रेशर दें थोड़ा सा। चेयर ऐसी चेयर मूवेबल ना हो, इस चीज़ को याद रखें, नहीं तो आप और अपने आप को हर्ट कर लेंगे। तो सही बताए इसका आंसर क्या है दोस्तों, ए एकदम करेक्ट ऑप्शन है, to remove a blockage in the victim's airway. पीड़ित वायुमार्ग में रुकावट को दूर करने के लिए हेमलिच प्रक्रिया का मुख्य उद्देश्य है। और फर्स्ट एड के क्वेश्चन है, क्योंकि फर्स्ट एड हमने अभी लेटेस्टली फर्स्ट एड हमने करवाया है हमारे पेड ग्रुप में, तो मैं कोशिश करता हूँ उसमें से जो भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं वो यूट्यूब व्यूअर्स को भी मैं प्रोवाइड करवा पाऊँ जितना भी मेरे से हो पाता है। टेंथ क्वेश्चन देख लेते हैं, हॉकी मैदान के प्रत्येक छोर पर लक्ष्य के आयाम क्या हैं? What are the dimensions of the goal at each end of hockey field? तो दोस्तों हॉकी फील्ड जो है उसके डायमेंशंस पूछ रहे हैं, तो सही बताया आपने एकदम। एक बार देख लेते हैं पहले कितना होता है पिक्चर के द्वारा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं 2.14 मीटर इंटू 3.66 मीटर, ये इसका आयाम है, डायमेंशंस हैं। और फुट में अगर पूछा जाए, क्योंकि फुट में भी आ सकता है, क्योंकि क्वेश्चंस देखो किसी भी चीज़ में आ सकते हैं, स्पेशली हरियाणा वालों के लिए ये डायमेंशंस एंड ऑल ये सब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तो आप लोग इनको बहुत अच्छे से प्रिपेयर करें, कहीं से भी करें, बहुत अच्छे से करें। तो फुट में अगर पूछा जाए तो सात फुट इंटू बारह फुट, याद रखें सात फुट इंटू बारह फुट, लिख लिया करें, नोट कर लिया करें। तो ए ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे, और मैंने आपको बता दिया फुट में पूछा जाए तो सात इंटू बारह आपका गोल पोस्ट का साइज है। ठीक है दोस्तों, इलेवेंथ क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन पेक्टोरियल करधनी, करधनी का एक हिस्सा है? Which of the following is a part of the pectoral girdle? तो दो आपकी गिर्डल होती हैं, ऊपर जो होती है पेक्टोरियल गिर्डल होती है, जो आपके हिप्स के पास होती है वो पेल्विस गिर्डल होती है। ठीक है दोस्तों, पेक्टोरियल, पेक्टोरल गिर्डल में ह्यूमंस में दो बोन होती है, याद रखिएगा दो बोन्स होती हैं, एनिमल्स में तीन के आसपास होती हैं। ठीक है दोस्तों, तो एक तो हमें पता है, ठीक है, दूसरी इसमें पूछी गई है आपसे, तो एक तो आपकी क्या है स्कैपुला है। ठीक है दोस्तों, एक तो है आपकी स्कैपुला, दूसरी पूछी है तो दूसरी क्या है दोस्तों क्लेविकल है। आप फोटो में जैसे कि देख सकते हैं ये दोनों कैसे हमारी हैंड मूवमेंट को और बैक मूवमेंट को हेल्प करती हैं और उनको वो करती हैं, मोबिलिटी देती हैं। तो बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है यहाँ पे, क्लेविकल। क्लेविकल हिंदी में ये हंसली लिख के आ गया, हंसली कहते होंगे शायद इसे। ठीक है दोस्तों, ट्वेल्थ क्वेश्चन, फ्लोराइड को पानी में भी मिलाया जाता है जो रोकने में मदद करता है। ऑप्शंस आपके सामने एक बार देख लीजिए, कहीं मैं ज़्यादा मूव जल्दी ना कर दे रहा हूँ। संक्रमण, बीमारी, बुखार, दांतों की सड़न। Fluoride is also added to water which helps in preventing. तो दोस्तों फ्लोराइड क्यों ऐड करा जाता है, सही बताया, दांतों की सड़न को रोकने के लिए, टूथ डीके ना हो जाए, इसी वजह से हमारा जो टूथ पेस्ट होता है, जो हमारा जिसको हम ब्रश पे लगा के सुबह ब्रश करते हैं, तो उस चीज़ उस चीज़ से हम लोग अपने दांतों को सड़ने से रोक सकते हैं। और आपको हैरानी होगी, जो डब्ल्यू एच ओ है, आप उसकी साइट पे जाके देख सकते हैं विजिट करके, जो फ्लोराइड है, जो फ्लोराइड मिनरल है, ये अगर ये बहुत ज़्यादा हो जाए तो भी हानिकारक है। ठीक है दोस्तों, ऐसा ना सोचें कि हम, क्योंकि जो बच्चे आपने देखा होगा कुछ बच्चों को कोलगेट का टेस्ट बचपन में बहुत पसंद आने लग जाता है, वो कोलगेट को खाने लग जाते हैं, गिटकने लग जाते हैं, ब्रश करते करते टाइम उसको ठंडा ठंडा लगता है तो वो उसको मतलब कि उगलने लग जाते हैं अपने अंदर। ठीक है दोस्तों, तो वो हार्म कर सकता है, वो फ्लोराइड की आपकी बॉडी में जो परसेंटेज है उसको बढ़ा सकता है, और जिस कारण से टूथ डीके भी हो सकता है। देखिए फ्लोराइड का जा वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाना और बहुत ज़्यादा घट जाना, दोनों ही चीज़ें गलत हैं। और राजस्थान साइड में जिस जिस साइड आपके माउंटेन्स होते हैं, माउंटेन्स एरियाज़ में फ्लोराइड का जो कंसंट्रेशन है वो ज़्यादा होता है, वहाँ पे मात्रा ज़्यादा होती है। और क्योंकि भाई इतना ज़्यादा तादाद में वहाँ पे रहता है तो वहाँ पे इस चीज़ को साफ़ करना भी काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाता है। ठीक है दोस्तों, और हम अगर वहाँ पे नॉर्मली ऐसे हम जैसे दिल्ली जैसे शहरों में हम लोग प्योरीफायर लगा के रखते हैं साफ़ करने के लिए, ये सब चीज़ें वहाँ पे इतना ज़्यादा पानी में क्वांटिटी में फ्लोराइड और ये सब चीज़ें मिनरल्स आते हैं कि वहाँ पे ये चीज़ें आपकी कारगर नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो डी ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे एकदम। टेंथ नहीं थर्टींथ क्वेश्चन आ गया आप, सॉरी। तो जूल्स रिमेट ट्रॉफी निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? Jules Rimet trophy is related to which of the following sports? तो इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री बता देता हूँ, क्योंकि सबको फेमस है ये ट्रॉफी, लेकिन इतिहास इसका किसी को नहीं पता है। तो इसका इतिहास देख लेते हैं दोस्तों। तो इतिहास इसका क्या कहता है, देखिए 1930 में पहला वर्ल्ड कप हुआ, फुटबॉल का पहला वर्ल्ड कप, ठीक है। 1929 में जो प्रेसिडेंट थे जूल्स रिमेट आपके फीफा के, तो उन्होंने अपना वोट दिया था, मतलब कि अपना वोट पास करा था इस चीज़ के लिए कि भाई आयोजन कराया जाए, इस प्रतियोगिता को अब 1930 से शुरुआत कराई जाए। तो उस खुशी में कि भाई उन्होंने अपना भारी वोट मतदान किया है, तो उनके नाम पे इस ट्रॉफी का नाम रखा गया। हालांकि स्टार्टिंग में जो इसका नाम था वो विक्ट्री था, मतलब कि विजेता।
वो बाद में रखा गया था जब उनकी डेथ हो गई थी 1946 के अराउंड उसका नाम रखा गया था जूल्स रिमेट ट्रॉफी, ठीक है। और इतनी कंट्रोवर्शियल ट्रॉफी है ये, इतने ज़्यादा इस पे मुद्दे उठे हुए हैं, मतलब कि आपको अभी हिस्ट्री बताते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग लगेगी, ठीक है। तो 1930 में इसकी शुरुआत हुई, मतलब कि पहले इसको विक्ट्री कहते थे, और बात ये हुई थी कि ये ट्रॉफी जो जो जीतता जाएगा उसके पास जाती रहेगी, मतलब कि मूवेबल ट्रॉफी थी आपकी, किसी की परमानेंट कोई जीत नहीं सकता है। बट एक बात थी, जो भी टीम इसको 3 बार जीत लेगी, मतलब कि 3 बार विजेता बन जाएगी, वो इसको फाइनली अपने मतलब कि स्थान पे ले जाके रख सकती है हमेशा के लिए, परपिट्यूटी के लिए, ठीक है, मतलब कि हमेशा के लिए इसको ले जा सकती है। तो मतलब कि 1970, हालांकि पहले भी चोरी हुई थी इसकी, तो चोरी की बात अभी करते हैं। 1970 में ब्राज़ील में, ब्राज़ील ने वर्ल्ड कप जीता, तीसरी बार जीता था अराउंड मेरे ख्याल 1958 में और शायद 62 में और जीता था। 58 तो श्योर हूँ, इसका श्योर नहीं हूँ, देख लीजिएगा आप। तो 3 बार जीतने के बाद उनको ये ट्रॉफी मिल जाती है और ये, ये ट्रॉफी को लेके अपने ब्राज़ील चले जाते हैं रियो डी जेनेरियो में, जहाँ पे ओलंपिक हुए थे 2016 के। और वहाँ के फुटबॉल, ब्राज़ीलियन फुटबॉल कन्फेडरेशन, मतलब कि आप कह सकते हैं उनकी बिल्डिंग जो है वहाँ पे इसको सजा दिया जाके, और सजाया ऐसे बहुत अच्छे तरीके से सजाया, सामने से बुलेट प्रूफ आपका एकदम शीशा वीशा लगाया कि कोई देखने आए म्यूज़ियम में तो देखे, लेकिन कमी पीछे से रह गई। पीछे उन्होंने वुड का यूज़ करा तो वुड की तरफ से कोई घुसा और इस ट्रॉफी को लेके चले गया। और कब लेके गया था तो 1983 में। 1983 में ये हमेशा के लिए चोरी हो गई और आज तक इसका कोई अता पता नहीं है कि ये ट्रॉफी कहाँ पे है, ठीक है दोस्तों। तो जब 1970 में ये क्वेश्चन और बता देता हूँ यहाँ पे, तो एक क्वेश्चन और है यहाँ पे, जब 1970 में ब्राज़ील के पास ये चली गई तो अब ये ट्रॉफी तो मूव हो नहीं सकती है भाई, वो तो अब इसके परमानेंट विजेता बन गए हैं। तो 1970 से इसको 1974 में जब विजेता बने थे जो भी, तो उनको जो ट्रॉफी दी गई थी वो आपकी फीफा वर्ल्ड कप ट्रॉफी के नाम से जानी गई थी। उससे पहले फीफा वर्ल्ड कप ट्रॉफी नहीं कहते थे, जो आज के दिन कहते हैं, ठीक है दोस्तों। तो काफ़ी अच्छा लगा होगा आपको ये। तो इसका आंसर सी है आपका, फुटबॉल इसका आंसर है, फुटबॉल से रिलेटेड है आपकी जूल्स रिमेट ट्रॉफी। होता क्या है ना, हम देखो क्वेश्चंस करवाना is not a big deal, question कराना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, आप कहीं से भी क्वेश्चन कर सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन को इस अंदाज से समझाना कि भाई आपको ज़िंदगी भर याद रह जाए। हम पे फ़ोन आते हैं बहुत लोगों के, वो बताते हैं जी आपने ऐसा क्वेश्चन बता दिया कि अब वो ज़िंदगी भर नहीं बोलेंगे, मरते दम भी पूछ लोगे तो बता देंगे भाई जूल्स रिमेट ट्रॉफी ऐसे समझाई थी। कम से कम इतना तो याद रहेगा कि हाँ एक ट्रॉफी थी, उसका चोरी हुई थी, आज तक मिली नहीं, उसको चुरा लिया, ऐसे ऐसे। तो ये चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती हैं। फोर्टीन क्वेश्चन देख रहे थे दोस्तों, ट्रिप्सिन किसके पाचन में मदद करता है?
Trypsin helps in the digestion of, तो किसके पाचन में मदद करता है? सही बताया आपने, एकदम सी ऑप्शन करेक्ट है, प्रोटीन के पाचन में, प्रोटीन का डाइजेशन करने में ये हेल्प करता है। जैसे कि आप देख सकते हैं प्रोटीन जो आपका मिल्क में रहता है, मीट में सबसे ज़्यादा रहता है, एग्स में रहता है, पल्सेज में रहता है, मतलब कि दाल में रहता है, ठीक है दोस्तों, दूध में रहता है, अंडों में रहता है। फिफ्टींथ क्वेश्चन देख लेते हैं। हॉकी कराया था हमने पेड ग्रुप में, तो हॉकी का एक क्वेश्चन था जिसके ऊपर काफ़ी सवाल उठा रहे थे लोग। नए नियमों के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय हॉकी मैच की अवधि क्या है? What is the duration of international hockey match और according to the new rules. तो एक तो पहली बात, जब यहाँ पे न्यू रूल्स दे रखा है तो आप प्लीज़ अगर कोई बताता है आपको कोई अच्छा बात बता रहा है तो उसकी बात माना करें। कुछ लोग पर्सनली कहने लग गए कि नहीं आंसर ये है, हमने तो ये पढ़ा है। अरे जी आपने पढ़ा होगा, हम गलत नहीं बता रहे हैं, लेकिन अब अपडेटेड जानकारी का ज़माना है, ठीक है दोस्तों। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? करेक्ट आंसर एकदम सही बताया, हॉकी जो आपका हॉकी मैच जो होता है, जैसे कि आप देख सकते हैं हॉकी मैच का आंसर क्या होगा इसका, तो सही बताया बी ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे, साठ मिनट, सिक्सटी मिनट। और मतलब कि चार क्वार्टर होते हैं आपके, चार क्वार्टर होते हैं पंद्रह मिनट के, ठीक है, पंद्रह मिनट के चार क्वार्टर होते हैं। और ये कुछ आपके इस प्रकार से होते हैं, आपको समझा देता हूँ। तो आप ये देखिए, पहला आपका हुआ पंद्रह का, दो मिनट का गैप रहता है फर्स्ट और सेकंड में, ये आपका हो गया सेकंड पंद्रह का, ये हो गया थर्ड पंद्रह, फिर दो मिनट का गैप, ये हो गया फोर्थ पंद्रह का, ये हो गया। और यहाँ पे हाफ टाइम होता है पंद्रह मिनट का एक हाफ टाइम, तो ये आपकी टोटल ड्यूरेशन मान सकते हैं। लेकिन हम जो ब्रेक टाइम होता है इनको हम नहीं मानते हैं, तो हम आपका जो पंद्रह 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 और पंद्रह, तो साठ मिनट का आपका ड्यूरेशन है वैसे इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के द्वारा, ठीक है दोस्तों, फेडरेशन ऑफ हॉकी। लोग कह रहे थे सेवेंटी है, पहले थर्टी फाइव मिनट के दो होते थे और आंसर यही है, यही है, यही है। तो आप इसी को टिक करके आइएगा और पेपर क्लियर नहीं होगा। तो बी ऑप्शन करेक्ट है, जो हमें फॉलो करते हैं वो बी को ही करेक्ट करें, सिक्सटी मिनट को। सिक्सटीन क्वेश्चन देख लेते हैं, किसी भी दुर्घटना के मौके पर सबसे पहले आप क्या करते हैं? The first thing you do at the scene of ex any accident is. तो दोस्तों सही बताया आपने एकदम, सबसे पहले हम क्या करेंगे? तो सबसे पहले आप अगर कहीं पे एक्सीडेंट हुआ है या किसी को किसी ने, जैसे कि पिक्चर में आप देख सकते हैं एक विक्टिम है, उसको सांप ने काट लिया है, तो आप ऐसा नहीं है उस सांप को इग्नोर कर दें कि अरे ये तो ऐसे ही है, मैं जाके विक्टिम को बचाता हूँ। पहले आप देखेंगे कि वहाँ पे खतरा तो नहीं है, भाई वो सांप आपको भी काट लेगा, आप भी यहाँ गिर जाओगे, तीसरा बंदा आएगा उस वो भी नहीं देखेगा, आप वो भी गिर जाएगा। तो देखो फर्स्ट एड की ये कुछ आपकी नॉलेज है, इन्फॉर्मेशन है जो आपको पता होना चाहिए। जो मैंने आपको ऊपर बताया था कि आप विक्टिम से बात करेंगे कि वो ठीक है, फिर उसके शोल्डर को शेक करेंगे कि भाई होश में है नहीं है, तो वो चीज़ें बात की है। सबसे पहले आप डेंजर देखेंगे कि वहाँ पे ख़तरा तो नहीं है। जैसा आपको इस फोटो में दिख रहा है कि ख़तरा दिख रहा है, तो अब ये पहले उस सांप को या तो मारेगा या उस सांप को भगाएगा या स्नेक मैन को, जैसे स्नेक मैन हरियाणा है यूट्यूब चैनल, उनको बुलाएगा या किसी को भी बुलाएगा। हालांकि हरियाणा जैसे शहरों में सांप को देखते मार दिया जाता है, इतना बुलाने बुलाने का सिस्टम नहीं है, पर बुला भी लेते हैं कुछ लोग जो शहरों में हैं वो बुला भी लेते हैं, क्योंकि घर में, अब घर में अंदर बढ़ जाएगा तो उसको ढूंढने के लिए तो कला चाहिए, फिर उसको आप सीधा मार नहीं सकते। तो सी ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे, चेक फॉर डेंजर, खतरे की जांच करेंगे सबसे पहले हम लोग। कार का एक्सीडेंट हो गया है कहीं तो आप ये नहीं जाके सीधा कूद पड़े भाई निकालो इसे निकालो, पहले देखेंगे भाई आगे पीछे से कोई गाड़ी दूसरी तो नहीं आ रही, कहीं आप भी वहाँ पे लेटे मिलो। ठीक है दोस्तों, तो सेवनटीन क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रशिक्षण विधि जो एराइथ्रोपोइटिन के स्तर को बढ़ाती है, training method which elevates the level of erythropoietin. तो जैसा कि आप पहले इसको समझा देता हूँ पिक्चर के द्वारा, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ ऊपर एकदम दिखा रखा है कि अगर आपका मतलब कि आरबीसी या आप कह सकते हैं ऑक्सीजन लेवल अगर मेंटेन है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर ये टेढ़ा हो जाए मतलब कि इम्बैलेंस हो जाए, ठीक है दोस्तों, तो पहली बात तो आपको उस स्टेज को क्या कहें जब आपकी बॉडी में इतना ऑक्सीजन नहीं है कि जो आपके टिश्यूज़ हैं, जो सेल्स हैं वो वर्क कर सकें प्रॉपरली, अपने फंक्शन कर सकें, तो उसको हाइपोक्सिया कहते हैं। जैसे कि साइड में लिखा है राइट हैंड साइड में हाइपोक्सिया कहते हैं। और जिस कारण से आपकी मतलब कि आपकी ऑक्सीजन लेवल कम हो चुका है, और तीसरे में आपको दिख रहा होगा कि कैसे ऑक्सीजन लेवल कम होने के कारण जो फंक्शंस हैं वो कम हो चुके हैं। तो अब क्या होगा, अब जो हमारी किडनी है, मेनली किडनी आपके इराइथ्रोपोइटिन जो आपका मतलब कि सब्सटेंस है इसको रिलीज़ करेगा, ठीक है, इराइथ्रोपोइटिन। और ये करेगा क्या, ये क्या करेगा, ये आपका बोन मैरो जहाँ पे कि हमारी लाल रक्त कोशिकाएं मतलब कि आरबीसी जनरेट होती है, वहाँ पे उसको स्टिमुलेट करेगा। स्टिमुलेट मतलब कि उसे उत्तेजित करेगा कि भाई और ज़्यादा बनाओ, हम में इतनी क्षमता नहीं है हमारे शरीर में इस टाइम पे, तो हम आपको कहते हैं कि आप थोड़े से आरबीसी को ज़्यादा बनाएं ताकि वो और ज़्यादा ऑक्सीजन को होल्ड कर सके और एटलीस्ट आपकी जो ये जो स्टेज है इस टाइम पे, क्योंकि ऑक्सीजन कम है, इसको मीट कर सके इस डिमांड को। ठीक है दोस्तों, इसके बाद आप देख सकते हैं कैसे वो आरबीसी के काउंट को बढ़ा देता है एराइथ्रोपोइटिन और कैसे ऑक्सीजन लेवल दोबारा नॉर्मल हो जाता है। तो ये चीज़ होती कहाँ पे है दोस्तों, सही बताया, हाई एल्टीट्यूड ट्रेनिंग में होती है, ये उच्च ऊंचाई प्रशिक्षण में होती है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि वहाँ पे ऊपर आपका ऑक्सीजन लेवल कम होता जाता है तो वहाँ पे जो किडनी है वो एराइथ्रोपोइटिन को एक्टिवेट करता है।
अब आ जाते हैं आपके होमवर्क पे, और काफ़ी थोड़ा आज ऐसा लग रहा है ज़्यादा बोल लिया है। एक तो रात में वीडियो बनाते हैं तो दिन सुबह से लेकर रात तक ही थकावट रहती है। ग्यारह बज के फोर्टी एट टाइम हो रहा है। तो दोस्तों अट्ठारहवां क्वेश्चन होमवर्क है आपका, देखते हैं कौन सही जवाब देता है इन तीस सॉरी तीन क्वेश्चन के। चिनअप करने के लिए शरीर को ऊपर उठाते समय बाहों में उभरी हुई मांसपेशियों का संकुचन इस प्रकार है। The type of contraction of the biceps muscles in the arms while raising the body to do a chin up is. तो ऑप्शंस आपके सामने हैं, बताइएगा। चलते हैं नीचे। जब नाइनटीन्थ क्वेश्चन ये भी देखते हैं किसे किसे आता है। तीनों जो अच्छा करेगा उसकी बिल्कुल तारीफ करी जाएगी कमेंट बॉक्स में मेरे द्वारा। नाइनटीन्थ क्वेश्चन, जब बाइसेप्स ब्रैकी की मांसपेशी बांह की कलाई को अपनी तरफ फ्लेक्स करती है तो यह प्रक्रिया किस का उदाहरण है? क्योंकि हर मोमेंट में आपका लीवर एक यूज़ होता है, तो बॉडी में भी हमारे लीवर्स रहते हैं कई तरीके के। तो वही पूछा है कि जब आप बाइसेप कर्ल मार रहे हैं, कोई भी आप कलाई को ऊपर लेके आ रहे हैं, कस रहे हैं अपने हाथ को, बाइसेप मसल को, तो कौन सा लीवर होगा? When the bicep brachii muscles flexes the forearm, what is the forearm an example of? Twentieth question भी अच्छा है, तो ट्वेंटियथ क्वेश्चन भी बताइएगा। थोड़ा सा स्टैटिक है लेकिन अच्छा क्वेश्चन है, लोग कंफ्यूजन में हैं इसमें। निम्नलिखित में से किस देश ने नाइनटीन सॉरी 1896 में पहले ओलंपिक खेलों में सर्वाधिक पदक जीते? Which of the following countries won the maximum number of medals at the first Olympic Games in 1896? तो ये भी पेड ग्रुप में कराया था, हालांकि काफ़ी लोगों ने सही दिया लेकिन 30% लोगों ने गलत दिया, उम्मीद नहीं थी लेकिन गलत दिया। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, हमारे एफर्ट्स आपको अच्छे लगते हैं, तो कृपया लाइक एंड कमेंट करना ना भूलें वीडियो को। Have a nice day, bye bye.